पेशा जैसा की आप जानते हैं, आज अर्थहीन हो जाएगा। आप मेंसे बहुत से लोग अपने व्यवसाय से बाहर होंगे जब तक की आप कुछ ऐसा नहीं करते जो एक मशीन नहीं कर सकती। आपको अपनी बुद्धी से परे किसी चीज से लैस होना चाहिए। तभी आप प्रासंगिक होंगे। यह कृत्रिन बुद्धि मत्ता आपको परिशान नहीं करेगी। तो आज की तकनीकी दुनिया में हम जानते हैं कि कृत्रिन बुद्धी और रोबोटिक्स हावी हो रहे हैं। वे अत्याधुनिक प्रौध योगी किया हैं। तो इस तरह की तकनीकों और ध्यान और योग जैसी प्राचीन प्रथाओं के प्रतिछेदन के साथ ऐसी तकनीकों की परस्पर क्रिया पर आपका क्या विचार है। क्या आपको यदि है कि मैं असली हूँ। क्योंकि पिछले डेड़ साल से वे मुझे दुनिया भर में सभी प्रकार के आठिफिशियल इंटेलिजेंस सम्मेल्नों में बोलने के लिए आमंतृत कर रहे हैं। Artificial Intelligence, because I am not an expert in the field. मैं एक प्राक्रितिक बुद्धी हूँ, कृत्रिम बुद्धी नहीं। उन्होंने कहा समस्या यह है कि हम क्या करने जा रहे हैं। हम अपनी नौक्रिया खोने जा रहे हैं। यह सभी MIT और Harvard और इस तरह के स्थानों में बड़े विश्वविद्यालियों में प्रोफेसर हैं। वे मुझसे पूछ रहे हैं, हम अगले दस वर्षों में क्या करने जा रहे हैं। क्योंकि जो कुछ भी हम जानते हैं, जो कुछ भी अब तक पवित्र था, वह सब अचानक एक छोटे से गैजेट में होने जा रहा है। आपको यह समझना चाहिए। Artificial Intelligence का मतलब सूचना का संचय है। इसका विशलेशन करना और इसे किसी दिये गैक्षन में जिस तरह से आप चाहते हैं, उसे मानव संकाय में एक मुलेवान चीज के रूप में नहीं माना जाएगा। क्योंकि एक साधारन गैजेट इसे किसी भी इनसान से कहीं बहतर कर देगा। पहले से ही वह गूगल महिला आप में से किसी से भी ज्यादा स्मार्ट दिख रही है, है न? वह मुझ से ज्यादा स्मार्ट दिखती है। कोई बात नहीं, मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ। लेकिन तुम लोग वह हम में से किसी से भी ज्यादा स्मार्ट दिख रही है या नहीं आप बिना पलक जपकाए कुछ भी पूछते हैं वह हमें बताती है तो यहां उस जगह जा रहा है जहां बौधिक रूप से आप जो कुछ भी करते हैं वह मूर्ख तापूर्ण या अर्थहीन लगेगा यहां मेरे साथ तब हुआ जब मैं लगभग 13 साल का था कि मैंने पहली बार फ्लैट बेड कैलकुलेटर देखा था यह पैनासोनिक कैलकुलेटर उस समय यह 110 रुपय था जो बहुत महिंगा था आप आज उससे ज्यादा के लिए एक काफी पीते हैं 110 रुपीज पैनासोनिक सोनी वा 125 रुप तो भी बाइट चीपर वां उन्हें कभी नहीं खरीदा कोई एक लेकर आया और उन्होंने मुझे दिखाया परिनाम लिए पहला विचार जो मेरे मन में आया वह यह है कि मैं गनित की कक्षाओं में अपना जीवन क्यों बर्बाद कर रहा हूं मैंने कहा मुझे बस इतना ही चाहिए मुझे गनित की कक्षा में जाने की आवश्चक्ता नहीं है आप जो भी सवाल पूछो एक सो रुपए की चीज बता सकती है कि यह टॉर्चर क्यों दस साल से इन गनित और गनित और हर तरह की चीजों से गुजर रहा हूं यह साइन थीटा, होस थीटा भी कर सकता है जो भी बक्वास आप चाहते हैं तभी मैंने सोचा कि हमें एक बड़ी मशीन बनानी चाहिए जो यह सब बक्वास करती है ताकि मुझे स्कूल न जाना पड़े आखिरकार सपना सच हो रहा है अगले एक हजार पंद्रह वर्षों में जिस शिक्षा को आप आज जानते हैं, जिस पेशे को आप जानते हैं, वह अर्थहीन हो जाएगा क्योंकि अभी उन्होंने ये मशीने बनाई हैं तो एक बार ऐसा हो जाने के बाद, कई बहुत सी चीजें जिन्हें हम सीखने में बरसो लगा रहे हैं, अर्थहीन हो जाएंगी वे कुछ ऐसा डिजाइन कर रहे हैं कि अगर कोई ग्राहक आए और कहे कि मुझे कैसा घर चाहिए, मेरा सौंदर्य क्या है, मेरी संस्कृती क्या है, मुझे क्या पसंद है, यह कैसा होना चाहिए और मेरा बजट क्या है एक मशीन एक कूरा घर डिजाइन करती है दस अलग-अलग विकल्प जो आप चाहते हैं, जिसमें दीवार में लटकी हुई पेंटिंग, फरनीचर, काम शामिल है अब वे कह रहे हैं कि अगले पांच से साथ साल में वे कह रहे हैं कि यह घर को प्रिंट भी कर सकता है और इसे बना सकता है तो बस डिजाइन की कलपना करो, दोस्तों, आप में से बहुत से लोग अपने मौके से बाहर होंगे जब तक कि आप कुछ ऐसा नहीं करते जो एक लानत मशीन नहीं कर सकती इसके लिए आप सभी को कमर कस लेनी चाहिए अब आपको अपनी बुद्धी से परे कुछ करने में सक्षम होना चाहिए इंसान के पास बुद्धी की कई परते होती हैं बुद्धी इसका एक छोटा सा हिस्सा है अभी हमारी शिक्षा व्यवस्था पूरी तरह से इंसान के बौधिक विकास के लिए समय्पत है और हम सोचते हैं कि यही जीने का सबसे शान्दार तरीका है नहीं यह नहीं है अगर हमारे पास समय है तो हम इसका पता लगा सकते है लेकिन चीजों को देखने के योगिक तरीके से हम मानव बुद्धी को सोला भागों के रूप में देखते हैं यदि आप बुद्धी के अन्य आयामों की खोज करेंगे तभी आप प्रासंगिक होंगे जब सब कुछ बुद्धिक बुद्धिक मतलब आपकी बुद्धी संचित डेटा के बिना कार्य नहीं कर सकती है संचित डेटा के बिना आपकी बुद्धी काम नहीं कर सकती क्या ऐसा है अब जो कुछ भी डेटा एसिमिलेशन, एनालिसिस और उस एनालिसिस का एक जीक्यूशन एक मशीन आपसे बहतर करेगी एक इनसान हमेशा गलतिया कर सकता है, हमेशा जानकारी को फ्रिजी कर सकता है लेकिन एक मशीन क्लियर कट है यह केवल उन चीजों को करेगा तो अगले 10 से 15 वर्षों के समय में आप जो कुछ भी बौधिक रूप से कर सकते हैं, वह अर्थहीन होगा तो आपको अपनी बुध्धी से परे किसी चीज से लैस होना चाहिए जब मैं आपकी बुध्धी से परे कहता हूँ, तो इसे देखने के कई तरीके है मैं एक सरलीकृत उदाहरन दूँगा सरलीकृत क्योंकि यदि हम अधिक परिश्कृत उदाहरनों में जाते हैं, तो हमें बहुत अधिक अन्वेशन करना होगा आज हमारे पास उस तरह का समय नहीं है उदाहरन के लिए आपने दोपहर के भोजन के लिए क्या खाया? तुम मैगी हो क्या आप कोई उसके पोशन का ख्याल नहीं रख सकते? वह मैगी है ठीक है यदि तुम नूडल खाते भी हो, तो नूडल उसके जैसा नहीं लगता इस नूडल के सिवा कुछ नहीं वह तीन-चार घंटे के समय में खाता है यह मैगी नूडल इंसान बन गया है, है ना? हाँ, इसका हिस्सा यह सिस्टम का हिस्सा बन गया है तो आप मैगी नूडल के साथ ऐसी जटिल मशीन का निर्मान कर रहे हैं यह एक तीन-दी प्रिंटर की तरह है आप इसमें मैगी नूडल डालें नहीं, मैं मैगी नूडल से नहीं बना हूँ, ठीक है मैं उससे बहते खाता हूँ यह एक मानव शरीर बन जाता है यह ग्रह पर सबसे परिश्कृत मशीन है आप जो भी खाना खाते हैं, उससे आप इसे बना रहे हैं और जो अन्न तु खाता है, वह मिट्टी है, जिस पर तू चलता है हाँ या नहीं, और यह खड़ा हो जाता है क्या यह 3D प्रिंटर नहीं है नमस्ते, वह प्रग्या तुम्हारे भीतर है या नहीं आपके दिमाग में भी नहीं, आपकी आंट में ऐसा होता है तो अगर आपको बुद्धी के इस आयाम तक सचेत पहुँच मिल जाएं तो आप जादूई रूप से जीवित रहेंगे, है ना तब कृतरिन बुद्धी आपको परिशान नहीं करेगी आप बहुत खुश होंगे क्योंकि सभी छोटे मोटे काम अगर मशीने करती हैं क्या अध्भुत दुनिया है